जिए हो चुका है क्रिकेट मसाला का अगाज और आज है सेमी फाइनल इंडिया वर्सस ऑस्ट्रेलिया और मैं आपको दिखाऊंगी सुर्यान शी कि क्या है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के रिपोर्ट तो आज है महत्वपूर्ण मुकाबला और क्या कहते हैं हमारे खिलाडियों के सितारे क्या है क्रिकेट का ये एस्ट्रो कनेक्शन वो बताने के लिए आज हमारे साथ है अस्ट्रोलिजर भावना और टैरो कार्ड रिजर तोशिका अगर हम बात करें मिताली राज की कुंडली की तो उसकी कुंडली अपने आप पे बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि उसकी कुंडली में जैसे कि मैंने डेट वर्ण से निकाला है 3rd December 1982 और यहां पे मिताली राज की कुंडली में जो सूरे है वो व्रिशिक राशी में है तो कही ना कहीं पे अपने आपे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉंग कुंडली है ऐसे जो लोग होते हैं क्योंकि इनका जो शनी है वो तुला राशी में है तो ऐसे जो लोग होते हैं उनके अंदर एक लीडर्शिप क्वालिटी होती है और लास्ट मोमेंट तक भी हार नहीं मानत तो यह इनके अंदर बहुत बड़ी खूबी है आज के अगर मैं गोचर की बात करूँ यानि कि आज कर जो समय है द्वादिशी है उसी के साथ-साथ रोहीनी नक्षात्र पढ़ रहा है क्योंकि तीन बजे जब मैच शुरू होगा उस वास पे तो और अगर यहां पे मिताली आज के कुंदली अपने अपने खास है और आज के दिन बहुत अच्छा प्रदर्शन देंगी लास मोमन तक हार नहीं मानेंगी जैसे मैंने कहा अपनी पूरी टीम को एक तरह से उनका उनको लीडर शिप क्वालिटी जैसे मैंने कहा तो उनका नेतृत्व करती हुई उनकी कुंदली के अगर बात करी जाए तो उनकी कुंदली में थोड़ा सा मुझे यहां पर दिकत लगरे क्योंकि आज के दिन में अपना पंदरा से बीस मिनट तक का जो उनका कॉंदेंस लेवल है मैं कहूंगी वो थोड़ा सा डाउन जाएगा अपने दर्शकों को भी बत ुए इनका बहुत जादे बल्वान दिक्काव लिए अगर बात करूंत्य तो हमाट के दिती तेंस के बीच लेकिन zegए तो अगर मैं आज की माच की बात करूँ तो मैं बोलूगी कि अगर मिताली राज की बात करूँ बहुत ही जादा constructive खिलाडी है बहुत जादा proactive है चीजों को बहुत balanced और planning से चीजों को चलती है अभी तक अगर अगरम उनका performance तेके तो काफी जादे इंप्रूफ किया है और उनकी टीम जो है वो स्टेबिलिटी की वज़े से बहुत जादा जानी जाती है नो डाउट उनके स्टार्स और अगर मैं निम्रोलिजी भी लूँ तो परस्नल लिया मिताली राज का सिक्स चल रहा है जो अपने आप में वीनिस का नंबर है नेम फेम के साथ-साथ ही आपको constructive approach भी दिलाता है तो सकता है थोड़े overconfidence में भी रहें तो शिका आपको आपको यह लगता है कि कही ना कहीं जैसे ग्यारा मैसे 9 मैच ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं वर्ड कप की अगर बात करें और जो टीम इंडिया है उसने 2 मैच जीते हैं तो क्या उसका भी एसर कही ना कहीं टेरो कार्ट पर यह दिखाता है कि जो भी परसने बहुत सुझा हुआ है बहुत ही अच्छी एप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है confidence है लेकिन overconfidence तहीं है तो मैं यही चीज़ बोलूगी कि Australian team को India को कमने ही समझना चाहिए India बहुत अच्छे साच परफॉर्म करने वाला है वैसे भी 3 और यानी चंद्रमा का नक्षत्र होगा दोनों ही combination यहां पर मैच कर रहे हैं तो इंडिया के लिए अच्छा टाइम पी तो इसे में आपको क्या लगता है कि अच्छा जो है बहुत अच्छा जो है वो लगन है और बहुत अच्छी तरह से इंडिया परफॉर्म करने वाली बड कि अगर मैं यहां निम्रोलजी और टारो दोनों को कम्बाइन करती हूँ तो पुनम रावत का जो डेट अच्छा परफॉर्म ना करें और उनका जो कॉंबिनेशन बनता है और जो परसनल यह चल रहा है वो 7 जल रहा है मैं इतना बोलूँगी कि थोड़ी सी लाक ओफ अगर बैटमेंट होगी तो वो मीडियम यानि मिडल सेंस में होगी जो भी बाटिंग करेंगे स्टारिंग मैं आपको यही लगेगा कि इंडिया चल रहा है अगर बात करें तो सब के नजरे स्मृतिय मंधाना पर आउट आप फॉर्म वो चल रही है तो उनके क्या सितारे कह इस बार क्या वो टीम इंडिया को जीत दिलाने में काम्याब रहेंगी इस पृतिम अधारे की जहां तक बात है 18 जुलाई 1996 है इनका डेट ओफ और जहां तक इनका समय की बात करूं मैं तो इनके लिए कही न कहीं पर मैं यह काऊंगी कि एफ़र्ट यह बहुत जादा डाल हैं लेकिन उतने जादे इनको results नहीं मिल रहे हैं यह इनका जो time period है वो यह कह रहा है इनकी कुणली के हिसाब से तो आज के दिन में भी मुझे यही लगता है कि कही न कहीं पर मिधाली राज इनके उपर dependent है और यह भी अपना पूरा तरह से अपना effort डालेंगी अपना input 100% लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आज के दिन में उतना अच्छा ये नहीं दिखा पाई तोड़ा सा कहीं न कहीं पर सितारे जो है इनका साथ नहीं दे रहे हैं लेकिन भावना आपको क्या लगता है कि आज जो team India है उसमें की player कौन हो सकता है कौन game को उलट फेर कर सकता है कौ team India को जीत दिला सकता है मुझे आज के दिन में लगता है कि कहीं न कहीं पर जो मिताली राज है अपने आप में captain सी बहुत अच्छी निभाती है वो तो यहां पे अगर इनके मैं कहूं जूलन गोस्वामी जो है आज कहीं न कहीं पर अपना प्रदर्शन बहुत अच्छा दे लेकिन मैं यह समझोंगी कि आज सेकेंड इनिंग जो रहेंगी उसमें अचानक से उनका जो प्रदर्शन है वो बहुत कमाल करा हैगा लेकिन फर्स इनिंग में थोड़ा से स्टार्ट अप देने में उनको थोड़ा पक्त लगेगा जी हां तो आज बहुत ही एहम मुकाबला और डर्बी के मैदान में हमेशा ही स्पिनर कमाल करते हैं करेंगी लेकिन क्योंकि उनका कॉमिनेशन देस्टिनी और बेसिक नंबर सेवन और एट और परसलेर इनका टू चल रहा है इतना जादा अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगी जितना जादा इंडिया उन पर डिपेंड हो रहा है मैं एचीज जरूर बोलूगी कि थोड़ा सा घबरा जाएंगी उनकी छोटी से मिस्टेक की वज़े से पॉसिबिल्टी हो सकती है कि टीम इंडिया को पहवना आप क्या करेंगे एकताबिष्ट कैंश चेरी लिए उनकी जो बाखी टीम की तरफ से सब्सक्राइब करेंगे लेकिन जैसे की तोचीज आने बीकर है कहीं न कहीं पर मिताली राज जो है वो उन पर dependent हो रही है लेकिन इनको support कितनी मिलती है ये बहुत बड़ा challenge है इनके लिए तो कहीं न कहीं पर second innings में थोड़ा थोड़ा इनका production जो है better रहेगा लेकिन first innings में मैं कहूंगी supportive नहीं रहेंगे भागना मैं आपसे पूछना चाहूंगी वेदा कृष्णमूर्थी के अगर हम बात करें लास्ट मैच में hero one के सामने आई थी 45 बॉलों पे 60 रन मनाए थे इस बार आपको लग रहा है की player हो सकती है हो देखें इनके लिए जो इस वक्त का समय चल रहा है वेदा कृष्णमूर्थी के लिए आज का दिन खास तोर पे बहुत खास है क्योंकि आज के दिन में की कुंडली को कही न कहीं पे जो रोहिनी नक्षतर पड़ रहा है और उसके इसाब से अगर देखा जाए तो आज के दिन में वेदा कृष्णमूर्थी का बहुत अच्छा प्रदर्शन हो सकता है क्योंकि पिछले माच पे इनोंने बहुत अच्छा किया था लेकिन आज के दिन में यह कहूंगे एक स्टार्ट अप बहुत अच्छा लेंगी है और उसके बाद कही न कही पर ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स भारी पड़ेंगे आज क्योंकि उनके लिए भी जो लेनिंग की कुनली है वो भी बहुत अपने खास है बहुत ही जादा स्ट्रॉंग है और आज के दिन में उनको उस चीज का फाइदा उठाने है क्योंकि लेनिंग की कुनली में यहां पर एक चीज है मैं कहूंगी कि पंदरा से बीस मिनट के लिए मैंने स्ट्रॉंट में भी कहा था कि थोड़ा सा कन्फूजन का टाइमिंग आएगा उनके लिए जिसमें की डिसिजन लेना बहुत जादा जरूरी है इस टाइम के अंदर अंदर अगर यह मैं कहूंगी चार बज़े से पांच बज़े का जो समय रहेगा इस वक्त के अंदर अंदर का इंट्रेंट प्लेयर्स वो बाजी मार जाते हैं तो उनकी जीत पक्की है और पहिना कहीं उम्मीद है कि जीत पकी अगर में अगर अगर अच्छा नहीं हुआ तो पूरी टीम का सुपोर्ट भी तमाम एक दूसरे प्लेयर के लिए भी इंपोर्टन्ट होगा और भावना मैं आपसे बिलकुल सटीक में जवाब जाना चाहूंगी कि भारत और ऑस्ट्रेलिया में से दोनों में से कौन सी टीम जो है वो ताच के करीब जाए देखे यहाँ पे भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही अपने आप पे बहुत जादा उनकी कुनली जो कहूंगी म भावना का नियुकुल है तो आज की गशी डिजर को दोनों ही एक तरह से सपोर्ड कर रहे हैं चंद्रमा जो है इनकी कुनली में अस्ता है जैसे मैं पहले बताया ओशा नहीं है तो आज के गोषर की अगि बात शमयों पर चेशन करें और कही ना कहीं पे जीव तक वह पहु यह define करें अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है तो बहुत possibility जीतने की first half में combination भी अगर मैं देखती हूं उसका दोनू का तो first half में बूलूंगी possibilities है कि इंडिया बहुत धीला perform करेगा उसके बाद एक अच्छी से pick-up लेगा और बहुत अच्छी से perform करेगा तो अगर आप मु साला में बस इतना ही वापस लॉटिंग ये ठीक तीन बज़ोई